राधे राधे दोस्तों, आज हम आपको सुनाएंगे एक राजा और उसकी तीन रानियों की कहानी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। एक राजा था, उस राजा के तीन रानियां थीं। बड़ी रानी बहुत ही सुंदर, बुद्धिमान और बहुत संस्कारी थी। दो छोटी रानियां उस बड़ी रानी से बहुत जलन रखती थी, बहुत द्वेष भावना रखती थी, क्योंकि जो राजा था वह बड़ी रानी को बहुत प्यार भी करता था और उसकी सलाह मशवरा उससे सब बातों का किया करता था। हर चीज में बड़ी रानी की सलाह राजा लेता था, क्योंकि राजा बड़ी रानी को ज्यादा तवज्जो देता था, इसलिए दोनों छोटी रानियां की जो उससे बहुत जलन होती थी कि राजा हमसे तो पूछता ही नहीं है, क्योंकि राजा कभी-कभी ही छोटी रानियों के कक्ष में जाया करता था। अधिकतर समय राजा का बड़ी रानी के साथ ही गुजरता था। राजा का राज्य बहुत दूर दूर तक फैला था। राज्य में किसी चीज की कोई कमी नहीं थी, बहुत खुशहाल राज्य था। लेकिन राजा के कोई संतान नहीं थी, इसी कारण राजा ने तीन विवाह किए थे। पहली रानी से जब संतान नहीं हुई तो राजा ने दूसरी शादी की। दूसरी शादी से भी जब दूसरी रानी से संतान नहीं हुई तो राजा ने तीसरी शादी की। तीनों रानियों से संतान नहीं हुई थी। राजा ने सोचा कि शायद मेरे नसीब में संतान सुख है ही नहीं। अब राजा राज्य से तो बहुत खुश था, बहुत धन दौलत राजा के पास थी, उसे किसी प्रकार की कमी नहीं थी, लेकिन संतान नहीं होने के कारण राजा बहुत परेशान रहता था। वह सोचता था कि इस लोक में तो, इस धरती लोक में तो मैं हूं ही दुखी, लेकिन बिना संतान के तो मेरा परलोक भी नहीं सुधर सकता, क्योंकि जिन लोगों के संतान नहीं होती है उन्हें तो पाप का भागी बनना पड़ता है और उन्हें नरक का वास, नरक भोग, भोगना पड़ता है, उनके जीवन में नरक को भोगना पड़ता है। इसलिए राजा बहुत दुखी रहता था। राजा ने अपने राजपुरोहितों और विद्वानों से सलाह ली कि उसे क्या किया जाए। अब राजा ने अपने राजपुरोहितों की सलाह से बहुत पूजा पाठ करने या हवन करना, दान पुण्य करना शुरू कर दिया। कुछ समय बाद, क्योंकि राजा की उम्र ढल रही थी और राजा बुढ़ापे की ओर अग्रसर था, राजा की रानियां भी बहुत परेशान थीं कि वो क्या करे कि उन्हें संतान प्राप्ति हो जाए, लेकिन यह कोई उनके हाथ में नहीं था। अब कुछ समय बाद राजा की जो बड़ी रानी थी उसको गर्भ रह गया। राजा को जब यह बात मालूम हुई तो राजा बहुत प्रसन्न हुआ।
जो प्रजा थी वह भी बहुत खुशी थी कि चलो हमारे राजा का वंश बढ़ने वाला है। नगर में चारों तरफ खुशियां छा गई। लेकिन जब छोटी रानियों को यह पता चला कि बड़ी रानी माँ बनने वाली है तो वह बड़ी रानी से तो पहले से ही जलती थी और उनको से जो ज्यादा द्वेष भावना रखने लगी। दोनों रानियां आपस में कहने लगी कि जब रानी के अभी तो संतान हुई ही नहीं है तभी राजा रानी का इतना ख्याल रखते हैं, जब संतान हो जाएगी तो राजा तो हमें पूछेगा भी नहीं। अब तो कभी-कभी हमारे कक्ष में आ ही जाते हैं, फिर तो बड़ी रानी जैसे अपने इशारों पर नचाएगी राजा वैसे ही नाचेगा। दोनों को मारे ईर्ष्या के बहुत जलन होती थी कि वो कैसे भी करके इस रानी को राजा की जिंदगी से हटा दे, लेकिन क्या करें, मजबूर थी। दोनों आपस में बातें करती कि अब तो कुछ दिन में कभी-कभी राजा हमारे कक्ष में आ जाएंगे, लेकिन अगर बच्चा हो गया तो राजा हमारी तरफ देखना भी पसंद नहीं करेंगे, हमारी हालत तो दासियों से भी बदतर हो जाएगी। एक दिन छोटी रानी ने सलाह मशवरा करके एक योजना बनाई और वह बीच वाली जो मझली रानी थी उससे कहने लगी कि रानी दीदी, मेरी समझ में एक योजना आई है, अगर तुम मेरा साथ दो तो हम इस बड़ी रानी से जो छुटकारा पा सकते हैं। मझली रानी भी बड़ी रानी से बहुत जलन रखती थी। वह बोली, तुरंत बताओ क्या करना है। मज छोटी रानी ने अपनी पूरी योजना मझली रानी को बता दी कि कैसे वो राजपुरोहित को अपने साइड करके वो राजा के कान बड़ी रानी के खिलाफ भर सकती हैं, जिससे राजा बड़ी रानी को महल से निकाल देगा, फिर उनका ही राज होगा। मझली रानी को छोटी रानी की बात अच्छी लगी। वह उसके षड्यंत्र में उसका साथ देने के लिए तैयार हो गई। वे तो दोनों किसी भी तरह से बड़ी रानी से छुटकारा पाना चाहते थे ताकि महल में उनका राज चल सके। अब उन्होंने राजपुरोहित को, जो राजा का महल का राजपुरोहित था, क्योंकि पहले राजपुरोहित जो बोल देते थे वही राजा लोग मानते थे, पंडितों की वाणी हमेशा सच होती थी, तो राजपुरोहित को तभी यह पद मिलता था कि कोई भी समस्या आती तो राजपुरोहित से सलाह लेकर उसका निवारण किया जाता था। अब राजपुरोहित को महल में दोनों रानियों ने बुलाया। जब दोनों रानियां उससे कहने लगी कि देखो राजपुरोहित जी, बड़ी रानी माँ बनने वाली है और तुम राजा के कानों में कुछ ऐसा बोल दो जिससे कि बड़ी रानी का त्याग हो जाए।
पंडित जो राजपुरोहित था वह कहने लगा, नहीं नहीं रानी जी, इसमें मैं तुम्हारा साथ नहीं दूंगा। बहुत दिनों के बाद राजा के जीवन में खुशी आई है, पूरी प्रजा खुश है, उसका वंश बढ़ने वाला है। मैं ऐसे गलत कार्य में आपका साथ नहीं दूंगा। तब छोटी रानी कहने लगी कि अगर हम तुमको माला माल कर दें तो क्या रहेगा? तो राजपुरोहित कहने लगा कि नहीं रानी, अगर यह बात राजा को मालूम पड़ गई तो वह मुझे जान से मार देंगे, मुझे मृत्यु दंड दे देंगे और मेरी नौकरी तो मेरी हाथ से चली ही जाएगी। मेरे साथ साथ मेरे पूरे परिवार को भी मृत्यु दंड मिलेगा। रानी जी, मैं तुम्हारा कोई मदद इसमें नहीं कर सकता। लेकिन जब रानी ने उसे एक लाख सोने की मोहरें देने का लालच दिया तो वह राजपुरोहित जो अब तक देशभक्त बन रहा था तुरंत फिसल गया। लालच उसकी देशभक्ति पर भारी पड़ गया। उसने राजा के खिलाफ जाने का निर्णय कर लिया। रानियों ने कहा कि हम तुम्हें इतना धन दे रहे हैं, तुम्हें राजा की नौकरी करने की जरूरत क्या है? तुम किसी भी दूसरे नगर में जाकर आराम से अपनी जिंदगी बिता सकते हो। राजपुरोहित को रानियों की साजिश में साथ देने के लिए उन्होंने मना लिया। अब अगले दिन दरबार लगा। दरबार में इस राजपुरोहित पर मंत्री वगैरह सब बैठे हुए थे, किसी विषय पर चर्चा चल रही थी। राजपुरोहित जी चुपचाप बैठे हुए थे। तो राजा ने पूछा, राजपुरोहित जी क्या बात है, आप इतने उदास क्यों हैं? राजपुरोहित जी कहने लगे, बात ही कुछ ऐसी है, क्या करूं राजा जी। तो राजा ने कहा कि क्या बात है, हमें बताइए, कुछ तो उसका निवारण करेंगे। तब राजपुरोहित कहने लगा कि महाराज, आप ही के परिवार से जुड़ी हुई समस्या है। राजा चौंक गया कि मेरे परिवार से ऐसी क्या समस्या है, तुरंत बताओ। राजपुरोहित ने कहा, महाराज, बड़ी रानी मां बनने वाली है। राजा ने कहा, हाँ, यह तो बहुत खुशी की बात है कि हमारा वंश अब आगे बढ़ने वाला है, तो इसमें चिंता की कौन सी बात है। तब राजपुरोहित कहने लगा, महाराज, जो बड़ी रानी है जब बच्चे को जन्म देंगी, मैंने रात भर मैं सोया नहीं हूं, मैंने बहुत गणना की है, बहुत पोथी पत्राओं में अपना सब उपाय आजमा लिए हैं। जैसे ही बड़ा आपका पुत्र या पुत्री जन्म लेगी, आप तुरंत उसे देखते ही अंधे हो जाओगे। यह सुनकर राजा सिंहासन से खड़ा हो गया। कहने लगे, राजपुरोहित जी, यह क्या कह रहे हो तुम? अक महाराज, मैं सच कह रहा हूं, आपकी जो संतान होगी वह तो खुशी की बात है, लेकिन वह आपके लिए अशुभ पैदा होगी। राजा कहने लगे, राजपुरोहित जी, इसका कोई ऐसा उपाय बताओ कि हमारी संतान भी ठीक रहे और हमारी आंखें भी नहीं जाएं, क्योंकि अंधा होना राजा को स्वीकार नहीं था कि अंधे होकर जिंदगी क्या बिताना। तब राजपुरोहित जी कहने लगे, महाराज आप रानी को त्याग दीजिए। जब आप रानी को त्याग देंगे तो ना तो आप संतान तो आपकी पैदा होगी, इससे आपको कोई कलंक नहीं लगेगा, क्योंकि आप स्वर्ग के भागी बनोगे, संतान आपको हो गई, और ना ही तुम्हारा वंश भी अब आगे चलेगा, वंश का नाम तो हो ही जाएगा कि पुत्र हुआ है, और ना ही तुम्हारी आंखें जाएंगी। राजा को राजपुरोहित की बात सही लगी। वह रानी के पास गए और उनसे कहने लगे, रानी जी हमें किसी तीर्थ यात्रा पर चलना है, तुम हमारे साथ चलो। रानी बड़ी प्रसन्न हुई। राजा रानी को लेकर तीर्थ यात्रा के लिए निकल गया। रास्ते में बड़ा भयंकर जंगल था। उस जंगल से जा रहे थे। चलते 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 जब राजा रानी थक गए तो एक पेड़ के नीचे उन्होंने अपना जो तंबू गाड़ लिया कि आज की रात हम यहीं पर बसेरा करेंगे। उसके बाद रानी सो गई, क्योंकि थकी हारी थी और थक गई थी। वैसे भी वह माँ बनने वाली थी और जरा सी थकान उसे हो जाती थी। वह सो गई। जब राजा ने देखा कि रानी सो गई है तो राना, राजा ने एक पर्चा लिखा और वहां उसे सोती हुई को जंगल में छोड़कर वहां से चला गया। जब रानी की आंख खुली तो देखा कि वह अकेली सोई हुई है, राजा और सैनिकों का कोई नाम पता नहीं है वहां पर। वह बड़ी चिंतित हुई। वह जोर जोर से महाराज को पुकारने लगी, विलाप करने लगी जंगल में कि मेरे पति के साथ ऐसा क्या हो गया कि सब के सब कहाँ गायब हो गए। जब वह इधर उधर राजा को पुकारने लगी तभी उसकी नजर उस कागज के टुकड़े पर गई जिसे राजा ने लिखकर उसके पास छोड़ा था। रानी ने जब उस कागज के टुकड़े को पढ़ा तो उस पर रानी के त्याग की बातें लिखी हुई थी। रानी सब बातें समझ गई, क्योंकि वह बहुत बुद्धिमान थी। वह समझ गई कि राजा किसी षड्यंत्र का शिकार हुआ है और राजा ने मेरा त्याग कर दिया है। अब रानी ने विलाप करना छोड़ दिया कि अब विलाप करने से क्या होता है, और वह जंगल में आगे जिधर रास्ता दिखाई दिया चलने लगी। चलते चलते बेचारी बहुत थक गई। तभी उसे दूर आश्रम, एक आश्रम दिखाई दिया जिसमें एक महात्मा जी बैठे हुए थे। जब रानी उनके पास पहुंची तो महात्मा जी उस रानी को देखकर एकदम से आश्चर्यचकित रह गए कि इस हालत में, जो कि वह माँ बनने वाली है, प्रसव काल का समय समीप था, तो ऐसी हालत में यह बेचारी औरत इस जंगल में कहाँ से आ गई? क्योंकि उसकी वेशभूषा किसी आम आदमी जैसी नहीं थी, वह किसी बड़े घराने से थी। महात्मा जी कहने लगे कि आप कौन हैं और इस घने जंगल में क्या कर रही हो? तब रानी ने रोते रोते सारी कहानी महात्मा जी को बता दी। महात्मा जी को रानी पर बड़ी दया आई। उसने कहा, बेटी, तुम जब तक चाहो मेरे आश्रम में रहो और यहीं अपने बच्चे को जन्म दो। रानी को थोड़ा आसरा मिल गया, क्योंकि जो महात्मा जी थे उनके आश्रम में आसपास के गांवों के बच्चे शिक्षा ग्रहण करने के लिए रहते थे, वो गुरुकुल चलाते थे। वहीं रानी रहने लगी और प्रसव काल का समय आ गया तो रानी ने एक सुंदर से राजकुमार को जन्म दिया। राजकुमार का नाम महात्मा जी ने विशाल रखा, क्योंकि वह बहुत ही सुंदर था, उसके बहुत ही अच्छे गुण थे। जो गुण थे वह बहुत ही अच्छे थे कि महात्मा जी ने उसका अपनी दिव्य दृष्टि से पता लगा लिया था कि यह राजकुमार है, कोई साधारण बच्चा नहीं है। अब धीरे धीरे समय बीतने लगा कि समय का चक्र ऐसा होता है, वह किसी के लिए नहीं रुकता। उधर राजा रानी को छोड़कर उधर जो बीच वाली मझली रानी थी, उसने अपने मोह पास में राजा को बांध लिया। राजा सारा दिन उसके कक्ष में पड़ा रहता। राजा ने राजमहल में जो राजकार्यों में रुचि लेना छोड़ दिया। सुबह से शाम तक मझली रानी के पास रहता। अब छोटी रानी यह देखकर जलने लगी कि ये तो मझली रानी ने अपने बस में राजा को कर लिया है। पहले तो कभी कभार मेरे पास राजा आ जाते थे, लेकिन अब तो राजा मेरी तरफ देखते भी नहीं है, मेरे कक्ष में तो कभी झांकते भी नहीं है। यह देखकर वह मन ही मन षड्यंत्र रचने लगी, क्योंकि वह कब तक, एक सब्र करने की भी एक हद होती है, वह कब तक सब्र करती। उसने जो महल का रक्षा मंत्री था, राजा का रक्षा मंत्री था, उससे उसके प्रेम संबंध हो गए। क्योंकि औरत की भी एक इच्छा होती है, जब वह इच्छा पूरी नहीं हुई तो उसने रक्षा मंत्री के साथ अपने प्रेम संबंध स्थापित कर लिए। रक्षा मंत्री को छोटी रानी का साथ मिल गया तो वह राज्य में गमन करने लगा। धीरे धीरे राज्य में अव्यवस्था फैलने लगी। उधर समय बीतने के साथ बड़ी रानी और राजकुमार आश्रम में रह रहे थे और राजकुमार धीरे धीरे बड़ा हो रहा था। वह जो महात्मा जी थे राजकुमार को शिक्षा दीक्षा देने लगे। राजकुमार बहुत होशियार था, बहुत बुद्धिमान था, लेकिन महल में आश्रम में जब आश्रम में पिता का नाम पर बातें चलती तो जो उसके सहपाठी थे अपने अपने पिता के नाम बताते, तो राजकुमार को अपने पिता का नाम नहीं मालूम था। तो वह अपनी माता से पूछता कि मेरे पिताजी कौन हैं? तब उसकी माता कहती, बेटा महात्मा जी ही तुम्हारे पिता हैं। लेकिन वह कहता कि आप झूठ बोल रही हो, महात्मा जी मेरे पिता कैसे हो सकते हैं, वे तो आपको बेटी कहते हैं। लेकिन रानी उसे फिर किसी काम में लगा देती कि बेटा खाना खा ले, उसके बाद बताऊंगी, क्योंकि बच्चे को तो जब दूसरी चीजों में लगा दो तो उसके दिमाग से निकल जाता है। जब भी उसका बेटा उससे कोई यह सवाल करता कि उसके पिता कौन है, रानी उसको तुरंत खाना खाने के लिए या किसी काम में लगा देती। उसके बाद वह खेलने चला जाता और भूल जाता। ऐसे करते करते राजकुमार सोलह बरस का हो गया। सोलह बरस का हो गया और उधर जो महात्मा जी थे उनकी भी उम्र हो गई और उनका भी परलोक गमन का समय आ गया। एक दिन वे रानी और उसके पुत्र से कहने लगे कि बेटा, मेरा परलोक जाने का समय आ गया है, आज मैं तुम्हें कुछ ऐसी दो चीजें दूंगा जिन्हें तुम संभाल कर रखना, वे मेरे जीवन भर की तपस्या का फल है। महात्मा जी ने अपनी संदूक से एक थैली निकाली और एक तीर निकाला। वे दोनों रानी को देते हुए कहने लगे, बेटी अब तू ही इनका वारिस है। यह थैली ऐसी है, जब तक तुम इसमें जितना धन मांगोगे एक समय में उतना धन तुम्हें मिल जाएगा। यह कभी भी धन की कमी तुम्हें नहीं होने देगी। और जो यह तीर है इसे तुम जिस पर भी चलाओगे, चाहे वह कितना ही शक्तिशाली क्यों ना हो, उसे यह भेद कर तुम्हारे पास वापस आ जाएगा। इतना कहकर महात्मा जी परलोक गमन को चले गए। अब रानी और जो राजकुमार था दोनों का बहुत बुरा हाल था कि महात्मा जी तो उनका सहारा थे, वह भी उन्हें बीच मझधार में छोड़कर चले गए। दोनों रोने और विलाप करने लगे। जैसे ही उन्होंने अपने आप को संभाला, जंगल से लकड़ियां इकट्ठी की और महात्मा जी का अंतिम संस्कार कर दिया। अब दोनों माँ बेटे का मन अब उस आश्रम में नहीं लगता था। अब उन दोनों ने राज्य में जाकर किसी बस्ती में रहने का जो अपना रहने का कहने लगे कि किसी बस्ती में जाकर हम रहेंगे और निर्णय कर लिया। वे अब उसी राजा के बस्ती में आ गए और अपना एक मकान बनाकर रहने लगे। उधर जो रक्षा मंत्री था उसे तो छोटी रानी का साथ मिल गया था। अब वह राजा बनने के सपने देखने लगा कि क्यों ना मैं यह सारा राज्य हड़प लूं।
उसने रानी से सारी बातें रानी उसको बता देती और रक्षा मंत्री ने जो पड़ोसी राजा था उसके यहाँ गुप्तचर भेज दिया और सेना को भी अपने बस में कर लिया। और पड़ोसी राजा ने को जब यह पता चला कि राजा तो महल में मतलब किसी काम में रुचि ही नहीं ले, लेते हैं, उसके राज्य में अव्यवस्था फैल गई है, तो पड़ोसी राजा ने और रक्षा मंत्री का साथ भी उसको मिल गया, तो उसने उसके राज्य पर आक्रमण कर दिया। जब राज्य पर आक्रमण हुआ तो मंत्री जी भागे भागे आए और कहने लगे, महाराज पड़ोसी राजा ने हमारे राज्य पर आक्रमण कर दिया है। तो राजा ने तुरंत अपने आप को संभाला और अपनी सेना तैयार की और युद्ध स्थल पर पहुंच गए। लेकिन यह क्या, जो सेना थी उसमें जोश नहीं था और आधी सेना रक्षा मंत्री के इशारे पर चल रही थी। पड़ोसी दुश्मन सेना उनका खात्मा करती जा रही थी। वे लोग डरने लगे। इस पर रक्षा मंत्री जी मंत्री से कहने लगे कि आप अपने जो सैनिक उनको हथियार डालने के लिए कह दीजिए, इतने लोगों को मरवाना ठीक नहीं है। मंत्री जी कहने लगे, आप कैसी बातें कर रहे हो रक्षा मंत्री जी, हम देशभक्त हैं, जब तक हम हैं दुश्मन हमारी राज्य में प्रवेश नहीं कर सकता। हमारी लाशों के ऊपर से ही जाकर दुश्मन जो हमारे राज्य में जाएगा। राजा भी एक मोर्चा संभाले हुए लड़ रहे थे, लेकिन रक्षा मंत्री ने कहा कि मैं रक्षा मंत्री हूं, यह मेरा आदेश है। रक्षा मंत्री का आदेश था तो मजबूरी में मंत्री जी को मानना पड़ा। उन्होंने हथियार डालने के लिए कह दिया तो दुश्मन की सेना ने राजा को चारों तरफ से घेर लिया कि राजा को बंदी बनाकर अपनी काल कोठरी में डाल देंगे और रक्षा मंत्री वहां का राजा बन जाएगा। यह तो उनकी चाल थी। लेकिन जैसे ही सारी सेना के सैनिक राजा को चारों तरफ से घेर रहे थे, तभी एक बाण न जाने कहां से आया और उसने एक ही साथ में पच्चीस सैनिकों को बींध दिया। यह देखकर सैनिकों के होश फाख्ता हो गए। एक ही बार में पच्चीस सैनिक खत्म, और वह बाण भी निकलकर उस लड़के के हाथ में जा पहुंचा। वह कोई और नहीं, वही रानी का पुत्र था जो आश्रम में से आया था। अब उसने राजा से कहा, राजा साहब आप घबराइए नहीं, ये लोग हमारी धरती पर कदम नहीं रख सकते जब तक हम जीवित हैं। अब उसने वह तीर चलाया, अब की बार पचास लोगों को मारा, फिर तीर चलाया सौ, डेढ़ सौ, तीन सौ, चार सौ, पांच सौ लोगों को जब उसने मार दिया तो सेना में भगदड़ मच गई। सेना में भगदड़ मच गई, पड़ोसी सेना पीठ दिखाकर भाग गई। वहां के राजा को पकड़ लिया गया।
राजा को पकड़ लिया गया। राजा तो एक टक उस लड़के को देख रहा था जिसने फरिश्ता बनकर उसकी जान बचाई। तब वह राजा उससे कहने लगा, भाई तुम कौन हो और यह चमत्कारी चीज क्या है? यह तो मैं पहली बार तुम्हारे तुम्हारे हाथ में देख रहा हूं, यह तो बड़ा चमत्कारी तीर है। तब वह कहने लगा कि हाँ महाराज, यह एक चमत्कारी तीर है, मेरे गुरुदेव ने मुझे दिया है और इसको मैं जिसे चाहूं उसको भेज सकता हूं, फिर भी यह वापस मेरे पास आ जाएगा। इसी कारण राजा की युद्ध में विजय हुई। पड़ोसी राजा को जब बंदी बना लिया तो उसने सब सच सच उगल दिया कि कैसे रक्षा मंत्री ने धोखा करके तुम्हारे साथ हमको यह सूचनाएं दी। रक्षा मंत्री को बंदी बना लिया। रक्षा मंत्री को बंदी बना लिया तो रक्षा मंत्री ने भी सच उगल दिया कि छोटी रानी मुझसे मिली हुई है। छोटी रानी को भी बंदी बना लिया। छोटी रानी से सच उगलवाया तो छोटी रानी कहने लगी कि मझली रानी ने मिलके बड़ी रानी को निकलवाया। अब राजा को बड़ा पश्चाताप हुआ। मझली रानी ने पुरोहित जी का नाम ले दिया, पुरोहित जी को भी गिरफ्तार कर लिया गया। अब रानी को अब राजा मूंड पकड़कर रोने लगा। उसने अपना सिर दे देकर मारने लगा कि यह मैंने क्या कर दिया, आज मेरा पुत्र इस विशाल के बराबर होता। उसे अब रानी की बड़ी याद आने लगी। राजकुमार कहने लगा, महाराज मुझे काम की जरूरत है, आप अपनी सेना में मुझे कोई काम दे दीजिए। राजा ने उसे अपनी सेना का सेनापति बना दिया। एक दिन राजा कहने लगा कि तुम बहुत वीर हो, धन्य है वह माता जिसने तुमने तुम्हें जन्म दिया है। आज हम तुम्हारी माता से मिलना चाहेंगे। जब राजा ने उसकी माता का नाम पूछा तो राजकुमार ने रानी का नाम बताया तो राजा एकदम से चौंक गया, क्योंकि उसकी बड़ी रानी का नाम भी यही था। तो वह कहने लगा, तुम्हारे पिता का क्या नाम है? तब वह लड़का कहने लगा, मेरे पिता का नाम मुझे आज तक मेरी माँ ने नहीं बताया कि मेरे पिता ने मेरी माँ को क्यों त्यागा, यह भी मेरी माँ ने मुझे नहीं बताया। अब राजा कहने लगा कि मुझे तुरंत तुम्हारी माँ से मिलना है। अब राजा को लेकर लड़का अपनी माँ से मिलने गया तो राजा रानी को देखते ही पहचान गया और उसके पैरों में पड़कर माफी मांगने लगा और कहने लगा कि एक षड्यंत्र के तहत मैंने तुम्हारा त्याग किया। लड़का यह सब देख रहा था। लड़का कहने लगा, ठीक है महाराज, अगर आपने मेरी माँ का त्याग किया था तो आप उसी सम्मान के साथ मेरी माँ को महल में लेके जाएंगे, तभी मेरी माँ महल में जाएगी, नहीं तो मेरी माँ महल में नहीं जाएगी। राजा ने कहा, बेटा मैं तुम्हारी सब शर्त मानने के लिए तैयार हूं। तब राजा ने कहा, राजा के बेटे ने कहा राजकुमार ने कि एक काम कीजिए महाराज, आप एक पालकी मंगाइए, पालकी में मेरी माँ बैठेगी और कहार जो पालकी उठाकर ले जाएंगे उसका एक कंधा तुम उठाओगे, तुम्हारे कंधे पर बैठकर मेरी माँ उसी सम्मान के साथ उस राजमहल में जाएगी।
राजा ने राजकुमार की बात मान ली। राजा अपने कंधे पर पालकी उठाकर रानी को बैठाकर बड़े सम्मान के साथ महल में ले आया और राजकुमार का राज्याभिषेक कर दिया। दोनों रानियों को काल कोठरी में डाल दिया पुरोहित और जो रक्षा मंत्री था उनको मृत्यु की सजा दी। मृत्यु की सजा तो रानियों को भी दी थी, लेकिन राजकुमार ने कहा कि इन्होंने मेरी माँ के साथ बहुत बुरा किया, इन्हें काल कोठरी में सरने दो, क्योंकि मृत्यु से तो इन्हें एकदम से मुक्ति मिल जाएगी, लेकिन जब ये तिल तिल घुट घुट के मरेंगी तो इन्हें अपने किए हुए का पश्चाताप होगा। इस तरह से रानियों को काल कोठरी में डाल दिया। राजा अब बड़ी रानी और अपने पुत्र के साथ खुशी खुशी जीवन बिताने लगा। उनके महल में खुशियां लौट आईं, जश्न होने लगा और राज्य में भी पहले की तरह फिर से खुशहाली छा गई। दोस्तों, अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। राधे राधे।